Welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं class 8 के फिजिकल एजुकेशन का सैंपल पेपर, जो कि हेल्प करने वाला है आपके final exams में। वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। बिना देरी किए क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो इसमें आपको एक एक नंबर के 15 क्वेश्चन दिए जाएंगे, ठीक है, जिसमें कि आपसे एमसीक्यू, फिलअप्स, ट्रू फॉल्स और जो है वो कुछ क्वेश्चन जो है एक एक नंबर के वो पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन जो इन्होंने हमसे पूछा है वो है इफ एनीबडी फॉल्स इल, अगर कोई बीमार हो जाता है then what will you do, तो आप क्या करोगे, ठीक है। तो इसका आंसर यहाँ पर लिख देते हैं after checkup, after checkup for fever, तो फीवर का चेक करने के बाद, ठीक है, try to slow down, try to slow down the temperature, temperature को कम करने की कोशिश, ठीक है। इसके बाद and try to slow down the temperature of suffering person, जो भी बीमार है सफरिंग पर्सन, इस should then he should लेकर जाओगे, ठीक है, he should be brought to the doctor, ठीक है। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमसे यहाँ पर जो है वो पूछा गया है कि, uh, how many tolas donated in the memory of Bhagwant Singh. तोला वाली गोल्ड ट्रॉफी जो है वो भगवंत सिंह के जो है वो मेमोरी में जो है वो डोनेट की गई, तो आंसर है 100 तोलास, ठीक है, 100 तोलास। नेक्स्ट क्वेश्चन है write the name of vitamins which are soluble in water. तो पानी में घुलनशील विटामिन कौन सा, विटामिन एंड सी, ठीक है, तो विटामिन बी और सी जो है वो पानी में घुलनशील होते हैं। अगला क्वेश्चन है write any two names of foreign countries who participated in Kila Raipur sports. तो दो कंट्री के नाम बताने हैं जिन्होंने किला रायपुर स्पोर्ट्स में जो है वो पार्टिसिपेट किया। आंसर है कनाडा, इंग्लैंड, अमेरिका। दो पूछा है इन्होंने, ठीक है, आप, मैं आपको तीन चार ऑप्शन दे रही हूँ, आप जो याद हो जाए वो कर लो। Singapore. First coach of Bindra was, तो बिंद्रा के पहले कोच का क्या नाम था? आंसर है कर्नल जागीर सिंह, ठीक है, कर्नल जागीर सिंह, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो हमसे यहाँ पर पूछा गया है वो है इंटरनल डिसिप्लिन इज मोर। तो इंटरनल डिसिप्लिन जो है बहुत ज्यादा इज मोर, आप कह सकते हो इफेक्टिव भी इसके लिए यूज कर सकते हो।
ठीक है, सस्टेनेबल की ज्यादा जो है वो टिकाऊ है एक तरीके से, क्योंकि जो बेसिकली जो इंटरनल डिसिप्लिन होता है, है ना, वो क्या होता है, वो अंदर से जो है वो हमारे अंदर आता है कि हमें इस तरीके का काम नहीं करना चाहिए, बेसिकली अब डिसिप्लिन में रहना है, ठीक है। Dog bite can cause a person, तो डॉग के काटने से पर्सन को क्या हो सकता है, रेबीज नाम की बीमारी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है thermometer checks the dash of our body, तो थर्मोमीटर जो हमारी बॉडी का क्या चेक करता है, टेम्परेचर, टेम्परेचर, ठीक है। इसके बाद जो ये रेबीज है, बी है यहाँ पे, ठीक है, हाँ। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है ट्रू फॉल्स का है वो, ठीक है। इंटॉक्सिकेशन कॉज मेनी डिजीज, इसका मतलब क्या है कि जो नशा है वो कई प्रकार की बीमारियों का कारण बनता है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही। इसके बाद जो अगला पूछा गया है हमसे, we should dial 108 for ambulance service, तो एम्बुलेंस सर्विस के लिए इंडिया में 108 डायल जो है वो किया जाता है, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है yoga can not remove mental exhaustion, तो जो दिमागी थकान होती है योगा उसे रिमूव नहीं कर सकता, तो ये गलत है, ठीक है। नेक्स्ट है Abhinav Bindra was born in Chandigarh, Abhinav Bindra का जन्म चंडीगढ़ में हुआ था, जबकि वो जीरकपुर में हुआ था, ठीक है, तो ये भी क्या हो गया, फॉल्स। नेक्स्ट आ जाता है multiple choice question, what is CPR, तो बच्चों सीपीआर के फुल फॉर्म याद कर लेना बहुत ही अच्छे तरीके से, C for cardio, P for pulmonary resuscitation, ठीक है, तो आंसर हो गया इसका ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि तीनों ही चीजें इसमें शामिल। When Kila Raipur game initiate, तो मतलब कि इनिशिएट किया गया था 1933 में। बैलेंस डाइट में क्या क्या चीजें होती है, प्रोटीन भी होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट भी होना चाहिए, फैट्स एंड मिनरल सॉल्ट्स भी होने चाहिए, तो आंसर हो गया अबव ऑल, ठीक है। फिर पार्ट बी आ जाता है, दो दो नंबर के पाँच क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसको करने से पहले बच्चों अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है, हमारी वीडियोस आपके लिए किसी भी तरीके से हेल्पफुल है, तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके का हेल्पफुल कंटेंट अपलोड होता रहता है। तो क्वेश्चन सिक्सटीन है, what do you mean by balance diet, आप बैलेंस डाइट से क्या समझते हो? तो बैलेंस डाइट जो होता है कंटेन्स, वो सभी एसेंशियल एलिमेंट यानी कि जरूरी एलिमेंट्स को अपने अंदर जो है वो शामिल किए होता है, जो कि हमारी बॉडी को जरूरत होती है, जैसे कि carbohydrates, lipids, vitamins, minerals, proteins, fibre and water, ठीक है, are all essential component in a well balanced diet. तो जो मतलब कि बैलेंस डाइट होता है उसमें इन सभी कंपोनेंट्स का होना जो है वो जरूरी होता है। अगला क्वेश्चन है what is first aid, first aid जो है वो क्या होता है? तो first aid is a provision of initial care, तो स्टार्टिंग लेवल पे जो केयर दी जाती है किसी बीमारी के लिए या चोट लगने पर, उसको फर्स्ट एड कहते हैं, ठीक है। It is usually performed by non expert person, तो ये जो है वो बेसिकली जो एक्सपर्ट नहीं होते, ठीक है, नॉन एक्सपर्ट पर्सन जो है वो बीमार या चोट लगे पर्सन को जो है वो करता है until appropriate medical treatment can be access, जब तक कि उसके पास जो प्रॉपर मेडिकल ट्रीटमेंट है वो अवेलेबल नहीं हो जाता, जैसे जब तक कोई एम्बुलेंस नहीं आ जाती या किसी डॉक्टर के पास वो चले नहीं जाते, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you know about the goal of yoga? Goal yoga का जो उद्देश्य है उसके बारे में आप क्या जानते हैं? तो goal of yoga is to connect one's soul to God by strengthening him physically, mentally, emotionally and spiritually. ठीक है, तो बेसिकली जो योगा का जो उद्देश्य है या लक्ष्य है, इंसान को फिजिकली, मेंटली, इमोशनली और स्पिरिचुअली फिट बनाकर उसको भगवान के साथ जो है वो जोड़ना, एक की आत्मा, बेसिकली आत्मा को परमात्मा के साथ मिलन करवाना है। ठीक है, दूसरे शब्दों में कहें तो it is the liberation of the soul from worldly suffering और प्रॉब्लम। तो बेसिकली आजाद करा देना आत्मा को, ठीक है, ये संसार की जो दुख है या मुसीबतें हैं उनसे। Yoga prepares a person to face all the problem of life. तो योगा एक इंसान को काबिल बनाता है कि उसके सामने जितनी भी प्रॉब्लम्स आ रही है वो उन सबको दृढ़ निश्चय के साथ जो है वो मतलब कि फेस आउट कर सके, उन प्रॉब्लम को, उनका सामना कर सके, so that he may not distract from his path, ताकि वो अपने लक्ष्य या जो अपने रास्ते से जो है वो भटक ना पाए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है what are the measures to get rid of drug addiction. तो क्या-क्या तरीके अपनाए जा सकते हैं ड्रग एडिक्शन से दूर रहने के लिए। It is very useful to make a person quit using drugs. तो बहुत जरूरी है और बहुत मुश्किल है, ठीक है, इंसान को ड्रग्स से दूर करना जो इसका एडिक्टेड हो चुका है। However, addicted person must be prepared mentally and physically to give up narcotics by the following manner. तो इन इन तरीके से उसको मेंटली और फिजिकली प्रिपेयर किया जा सकता है, ठीक है, कि वो इन नशीली, न, जो नशीली चीजें हैं उनको जो है वो छोड़े। मोटिवेशन किया जा सकता है स्कूल के टीचर्स, पेरेंट्स, फ्रेंड्स या जो टीममेट्स हैं, ठीक है, वो सारे जो है वो बच्चे मतलब कि जो भी ये पर्सन जो है वो मतलब कि ड्रग्स ले रहा है उनको मोटिवेट कर सकते हैं कि आप इसे छोड़ सकते हो, है ना, या उसके बुरी जो है वो क्या-क्या प्रभाव पड़ सकते हैं वो चीजें बताकर उसको मोटिवेट कर सकता है कि आप ये कर सकते हो। ठीक है, योगासन के थ्रू हम फिजिकली और मेंटली स्ट्रांग होते हैं, तो बेसिकली हमारे अंदर जो है वो, अ, मेंटली तौर पे अगर हम इच्छा जागृत हो जाएगी हमारी, है ना, तो हम चीज जो है वो कर पाएँगे और ड्रग्स जो है वो छोड़ पाएँगे। फिर फैमिली का रोल होता है, ठीक है, फैमिली जो है वो सहयोग करके जो है वो उस पर्सन को ड्रग्स छुड़वाने में हेल्प कर सकता है। इसके अलावा जो स्पोर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट है वो फिजिकली और मेंटली फिट बनाता है, इंसान का जो फ्री टाइम है उसको यूटिलाइज अच्छे तरीके से कर देता है और इस तरीके से उसका ध्यान जो है वो उन चीजों की तरफ नहीं जाएगा, यानी कि नशीली चीजों की तरफ नहीं जाएगा और वो इससे बचा रहेगा, या अगर वो एडिक्टेड है तो वो उसे छोड़ देगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है what is vitamin B complex. Vitamin B complex क्या है और इसके सोर्सेस क्या हैं? तो vitamin B complex is a product that's composed of eight vitamin. तो इसमें एट तरीके के, बेसिकली ये एट बी विटामिन होते हैं, एट तरीके के बी विटामिन हैं। और इसमें जो है वो क्या-क्या चीजें हैं, थाइमाइन जिसको कि विटामिन बी वन कहते हैं, राइबोफ्लेविन जिसको कि विटामिन बी टू, फिर है नियासिन जिसको कि विटामिन बी थ्री, फिर आ जाता है pantothenic acid vitamin B five, फिर आ जाएगा pyridoxine vitamin B six, biotin, folic acid and cobal, cobalamins, ठीक है, जिसको कि हम विटामिन बी ट्वेल्व।
तो ये किसमें अवेलेबल है? मिल्क, कर्ड, बटर, चीज, जो साबुत दालें होती हैं, अनाज, सोयाबीन, मटर, अंडे, हरी पत्तेदार सब्जियाँ, पत्ता गोभी, प्याज, पालक, टमाटर और सैलेड्स में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, तीन तीन नंबर का क्वेश्चन है, what write the history of Kila Raipur. Kila Raipur की हिस्ट्री आपने बतानी है। Rai Lala in 1560 took the possession of the village Kila Raipur. तो उन्होंने जो है वो अपने अधिकार में ले लिया था किला रायपुर को राय लाला ने, ठीक है, 1560 में। He built five forts to protect his sons from the attack. अपने बेटे को अटैकर से बचाने के लिए जो है वो पाँच किले बनवाए थे और इसी वजह से इस जो पिंड को जो है वो विलेज रायपुर जो है वो उसको किला रायपुर के नाम से भी जाना जाने। विलेज किला रायपुर है वो लुधियाना के साउथ में है बेसिकली, ठीक है, 11 kilometre toward the south of Ludhiana. The village Kila Raipur is connected with rail and road, तो ये रेल और रोड दोनों से ही कनेक्टेड है। इसके बाद क्वेश्चन है what are the principles of cooking food. तो खाना पकाने के क्या क्या सिद्धांत है। Cooking food, properly cooked food is useful for health. अच्छे तरीके से पका हुआ खाना जो है, ठीक है, वो हमारे हेल्थ के लिए अच्छा है। Food must be cooked properly, खाने को अच्छे तरीके से पकाना चाहिए। If food is over cooked, अगर खाना जो है वो बहुत ज्यादा पका देंगे तो न्यूट्रिशन जो है वो लूज हो जाते हैं, मतलब कि उसमें से खत्म हो जाएँगे, ठीक है। और जैसे कि जो है वो जैसे विटामिन सी और डी है वो उसमें से बेसिकली लूज हो जाएँगे। Food must be cooked properly for the following reason. खाना क्यों अच्छे तरीके से पकाना चाहिए? क्योंकि वो इजीली डाइजेस्टेबल हो जाता है, मतलब पचने योग्य हो जाता है, उसमें से जर्म्स मर जाते हैं, खाना टेस्टी बन जाता है, ठीक है, खाने की इच्छा जागृत होती है। इसके अलावा खाना लंबे समय तक जो है वो मतलब कि सुरक्षित रखा जा सकता है, ठीक है। तो तरीके क्या क्या हैं? बॉइलिंग करके, ठीक है, यानी उबाल कर, स्टीम में पकाकर, रोस्ट करके या फ्राई करके, ठीक है। तो बॉइलिंग में जो है वो चीजों को जो है खाने वाली जो चीजें हैं उनको पानी, लेकिन जो विटामिन और मिनरल्स है, salt dissolved in water and are lost in the method of cooking. तो जो मतलब कि उबालने से क्या होता है कि कुछ विटामिन और मिनरल्स जो है वो जो पानी में घुलनशील होते हैं वो इसमें खत्म हो जाते हैं, ठीक है। A little quantity of water should be used in boiling eatables. तो जब खाने वाली चीजों को आप उबाल रहे हो तो थोड़ा पानी का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर पानी जो है वो मतलब कि बहुत ज्यादा होगा, it should not be thrown, तो उसे फेंकना नहीं है, ठीक है। जैसे कि कुछ लोग की आदत होती है राइस को उबाल लिया है ना, जो उसका एक्सेस वाटर होता है उसे ड्रेन आउट कर देते हैं, फेंक देते हैं। जैसे कि राइस, पल्सेस, मीट्स और वेजिटेबल्स जो है उनको बॉईल करके पकाया जाता है, ठीक है। फिर स्टीम से पकाना, तो इसमें जो है वो न्यूट्रिशन बने रहते हैं, ठीक है। और जो है जैसे कि इडली बनाते हैं तो स्टीम के थ्रू बनाया जाता है, जो ढोकला है वो स्टीम के थ्रू बनाया जाता है। फिर आ जाता है रोस्टिंग, इसमें जो है वो आग पे डायरेक्टली चीजों को रोस्ट किया जाता है, ठीक है। और excessive roasting also destroys essential nutrition, तो ज्यादा अगर किसी चीज को रोस्ट कर दिया जाए, मतलब कि भून दिया जाए, तो भी जो है वो न्यूट्रिशन खत्म हो जाते हैं। रोस्टेड मीट जो होता है वो ज्यादा टेस्टी और इजीली डाइजेस्टेबल होता है, मतलब डाइजेस्ट हो जाता है इजीली।
फिर आ जाता है फ्राइंग, जैसे कि पकौड़ा, समोसा, पूड़ियाँ, है ना, तो ये सारी चीजें जो है वो फ्राई करके बनाई जाती है। इसमें जो है खाना जो है वो बहुत जल्दी बन जाता है, ठीक है, इस प्रोसेस से, लेकिन ये हेल्थ के लिए इतना ज्यादा बेनिफिट नहीं होता, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि what are the types of discipline, discipline के क्या क्या टाइप हैं? तो डिसिप्लिन दो तरीके का होता है, सेल्फ डिसिप्लिन जिसको कि हम इंटरनल डिसिप्लिन भी कहते हैं। रूल्स को फॉलो करने की जो इच्छा है वो अंदर से जागृत होती है, ठीक है, एक्सटर्नल फोर्स की जरूरत नहीं होती, एक्सटर्नल कमांड की जरूरत मतलब बाहरी जो है वो प्रेशर की जरूरत नहीं होती, ठीक है, और ये परमानेंट होता है क्योंकि अंदर से इच्छा जागृत हुई है रूल को फॉलो करने की, ठीक है। फिर आ जाता है फोर्स्ड डिसिप्लिन और कमांडेड डिसिप्लिन। तो इसमें क्या होता है, रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करवाया जाता है, ठीक है, जैसे कि स्कूल्स में जो है वो आपसे डिसिप्लिन फॉलो करवाया जाता है, ठीक है, आप में इंटरनली वो चीजें जो है वो नहीं आती है, ठीक है, काफी सारे स्टूडेंट्स में। तो this type of discipline is temporary, ये टेम्पररी होता है, ठीक है। Forced discipline will remain only up to the time when you have a fear of someone. तो जब आपको किसी चीज का डर होगा तब ये वाले तरीके का जो है वो डिसिप्लिन जो है वो फॉलो किया जाता है। सेल्फ डिसिप्लिन बेटर होता है। Children must have the feeling to be self discipline, बच्चों में सेल्फ डिसिप्लिन की आदत होनी चाहिए, so that they may become good students और गुड सिटीजन, ताकि वो एक अच्छे स्टूडेंट और एक अच्छा नागरिक बन सके। तो बच्चों ये वीडियो हो जाती है हमारे यहीं पे खत्म। इनकेस आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। Thank you very much and all the best for your exams. Bye bye.